मंच संचालन में शायरी, महान विचार, ऐतिहासिक बातें जरूर बोलें। ऐसा बोलने से बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। मेरे YouTube channel Boyzerboy में भावी मंच संचालक, एंकर, वक्ताओं को मेरी ओर से हार्दिक आभार है। और आप सभी देशवासियों के लिए लाल बहादुर शास्त्री जी का एक है अच्छी विचार। मैं अपने देश की स्वतंत्रता किसी दूसरे देश की शोषण करके नहीं चाहता और ना ही किसी दूसरे देशों को नीचा दिखाकर, बल्कि कई अपने देश की स्वतंत्रता ऐसे चाहता हूँ कि अन्य देश मेरे आज़ाद देश से कुछ सीख सकें और उसका अनुसरण करें। एक अच्छी सी शायरी है, वंदे मातरम सिर्फ अल्फाज नहीं है, इस जज्बे से ऊंची कोई परवाज नहीं है। हंसकर फांसी चूम ली ऐ दीवाने, तेरी इस इच्छा से बढ़कर कोई अंदाज नहीं है। इसी तरह शायरियाँ बोलकर आप मंच संचालक बहुत अच्छे से कर सकते हैं। सरदार पटेल जी की एक लाइन है, इस मिट्टी में कुछ अनूठा है जो कोई बाधाओं के बावजूद हमेशा महान आत्माओं का निवास रहा है। नेल्सन मंडेला जी कहते हैं, स्वतंत्र का अर्थ सिर्फ अपनी जंजीरों को उतार देना नहीं होता है, बल्कि इस तरह से अपने जीवन को जीना होता है कि औरों का सम्मान बढ़े और उन्हें भी स्वतंत्रता हो। <clears throat> एक अच्छी सी शायरी है आपके लिए, जैसे बोलें, तमन्ना है जहां सारा ये हिंदुस्तान हो जाए, दुआ करता हूं हर एक आदमी इंसान हो जाए, मगर यह बात सच तभी होगी जब प्रेम ही गीता और प्रेम ही कुरान हो जाए। <clears throat> आत्मगौरव भाव लेकर देश आगे बढ़ चला है, पथ सदा हमने चुना हुआ विश्व का जिसमें भला है। बेशक पद प्रतिष्ठा सरताज बड़े हों, खास जाति धर्म के लिए लाख लड़े हों, मगर वतन परस्त वही होते हैं जो हर हाल में मजबूती से देश के साथ खड़े होते हैं। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो और स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।